आज हम लोग भारतीय इतिहास की सीरीज में, प्राचीन इतिहास की सीरीज में एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे, जहां से आपकी परीक्षा में प्राय सवाल पूछा जाता है। अगर हम टॉपिक की बात करें तो जिसका नाम है सिंधु घाटी की सभ्यता। ये प्राचीन इतिहास का एक ऐसा टॉपिक है जहां से हर बार परीक्षा में सवाल पूछा जाता है। हम प्रश्नों के एमसीक्यू और लिखित परीक्षा में किस तरह से लिखना है, किस तरह सवालों का जवाब देना है, क्योंकि अब परीक्षाओं के ट्रेंड बदल गए हैं। नए ट्रेंड मतलब अब परीक्षा में जिस तरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं उस तरह से हम सबको अपनी तैयारी करनी होगी। और अब इस बात का ध्यान रखना होगा कि हम इतिहास को पढ़ना, समझना, याद करने के साथ साथ परीक्षा में बेहतर स्कोर लाना है। तो सबसे पहले हम एक सवाल आपके हमारे जहन में आता है कि सिंधु घाटी सभ्यता को और किस किस नामों से जाना जाता है। उसके बाद हम इस वीडियो पे बात करें, लेकिन ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा और हो सकता है काफी बड़ा हो, तो आप अगर सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो इस टॉपिक पर पूरा बने रहिएगा और हम कोशिश करेंगे यहाँ से सारे प्रश्नों को कराने के लिए ताकि यहाँ से एक भी सवाल आपके गलत ना हो। इसे हम कांस्ययुगीन सभ्यता कहते हैं। जी हाँ, इसका भी एक कारण है हम इसे कांस्ययुगीन सभ्यता क्यों कहते हैं। दूसरा, इसे सैंधव सभ्यता, हम जब भी चर्चा करेंगे हम इसे बार-बार सैंधव सभ्यता के नाम से ही पुकारेंगे। तो एक सवाल आता है जहन में कि आखिर सैंधव सभ्यता क्या है। उसके बाद इसे हम प्रथम नगरी सभ्यता कहते हैं। जी हाँ, ये प्रथम नगरी सभ्यता है। अगर हम बात करें कि भारत की द्वितीय नगरी सभ्यता कौन सी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा। और तृतीय नगरी सभ्यता कौन सी है तो शायद आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत की तृतीय नगरी सभ्यता जो है वो दिल्ली सल्तनत में बनती है। जी हाँ, लेकिन मेरा सवाल फिर से आपके लिए है कि द्वितीय नगरी सभ्यता भारत में कब आई। लेकिन वैसे हम लोग प्रथम नगरी सभ्यता की बात करेंगे तो हम उसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जानते हैं। एक और इसका नाम है हड़प्पा सभ्यता, फिर सिंधु घाटी की सभ्यता। लेकिन आज इस पूरे वीडियो सेशन में, इस लाइव क्लास में जो आप लोग पढ़ रहे हैं उसमें क्या-क्या हम लोग पढ़ेंगे, कुछ की पॉइंट हम लोग लिख लेते हैं ताकि सेशन को पढ़ते समय हम काफी हद तक समझ पाए। यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्रोत क्या-क्या, माने सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्रोत क्या है। दूसरा हम यहाँ पर देखेंगे कि महत्वपूर्ण स्थल कौन-कौन से जहां से परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं। फिर प्राप्त वस्तुएं माने उत्खनन से कौन-कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई थी, माने भौगोलिक स्थलों से जो प्राप्त वस्तुएं हुई थी उनके बारे में पढ़ना है, वहां से परीक्षा में सवाल आते हैं। काल का निर्धारण, काल का निर्धारण कैसे हुआ और ये नगर नियोजन कैसे थे, ये नगर नियोजन कैसे थे, धार्मिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति और सिंधु घाटी सभ्यता के पतन होने का क्या कारण था। इसके बाद हम सिंधु घाटी सभ्यता की विविध टॉपिक लेकर आएंगे, अन्य सभ्यताओं से तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। हो सकता है वह इस वीडियो के लास्ट सेशन में हम लोग इस पर डिस्कस करें। वो लिखित परीक्षा में अगर जहां पे आपके लिए आता है डिस्क्रिप्टिव मुख्य परीक्षा के लिए, वहां आपके लिए वो काम आने वाला है। फिलहाल इस पूरे सेशन में आपको बने रहना, ये सेशन थोड़ा सा बड़ा होगा, मैंने पहले ही कहा था। अब हम इस सेशन की शुरुआत करते हैं। अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको ये पता चल सके कि आज का जो सेशन है उसमें हम लोग को क्या क्या चीजें पढ़नी है। तो हम लोग यहां से शुरुआत करेंगे प्रमुख स्रोत से, ताकि हम एक एक करके इन सभी तथ्यों की तरफ आगे बढ़ सके और इन सभी तथ्यों को पूरी तरह से पढ़ने और समझने का प्रयास करेंगे। चलिए अब ये सेशन आपका आगे लेकर चलते हैं हम लोग। ये पीपीटी के माध्यम से इस पूरे सेशन को हम लोग लेकर चलेंगे और ये पीपीटी के जो ये आपके सामने आ रहा है ये पीपीटी होगी और हम इसकी विस्तृत व्याख्या भी आपके लिए करते चलेंगे ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाएं। अब एक सवाल है कि इस सभ्यता के अन्य जो नाम है किस आधार पर है, जैसे इसे प्रथम नगरी सभ्यता क्यों कहते हैं, द्वितीय भी कह सकते हैं, लेकिन क्या था कारण इसे प्रथम नगरी सभ्यता के नाम से हम जानते हैं, यह आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। दूसरा, हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं, परीक्षा में अगर सवाल आ जाए कि हम इसे सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहते हैं, अगर कह दे कि क्या ये सिंधु नदी के किनारे पहले खोदा गया था या इसके ज्यादातर स्थल सिंधु नदी के किनारे मिले हैं या यह सभ्यता केवल सिंधु नदी के आसपास थी इसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं। ऐसे तमाम तरह के विकल्प आ सकते हैं, इसका सही उत्तर क्या होगा यह आप लोग को कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से बताना होगा ताकि हम लोग भी इस तथ्य को समझें, पढ़ें और आगे करके क्रमवार रूप से चल सके। तो चलिए इस सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं आपके साथ और ये सेशन आपके लिए काफी अहम होने वाला है और काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। अब जब भी हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात करते हैं तो देखिए इसको स्क्रीनशॉट हो गया होगा आपके पास। सिंधु घाटी जो सभ्यता है प्रारंभ में पश्चिमी, जो प्रारंभ में पश्चिमी पंजाब के हड़प्पा, उसके बाद मोहनजोदड़ो की खोज हुई। अगर देखा जाए पहले ये पंजाब के पास जो हड़प्पा था वहां, उसके बाद मोहनजोदड़ो की खोज हुई। तब यह सोचा गया कि यह सभ्यता क्या सिंधु घाटी तक ही सीमित है, क्या यह सभ्यता केवल सिंधु घाटी तक ही सीमित है, अतः इसे सिंधु घाटी सभ्यता नाम दिया गया। मतलब जिस समय खुदाई की गई उस समय यह पता चला कि ये ज्यादातर जो स्थल है ये तो सिंधु घाटी के पास है, सिंधु नदी के आसपास है, इसलिए सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता रखा गया। वैसे इसके और भी कारण हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे प्रमुख कारण है कि जो पहले खोज हुई स्थलों की, उसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता, indus valley civilization कहा गया। दूसरा है हड़प्पा या सिंधु संस्कृति का जो उदय हुआ था, ये ताम्र पाषाणिक पृष्ठभूमि पर भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर जो भाग है यहां पर हुआ था। और फिर आगे देखेंगे उन्नीस सौ इक्कीस में पाकिस्तान के पश्चिमी पंजाब प्रांत में सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल की खोज हुई थी। इस कारण इसे हड़प्पा सभ्यता कहते हैं, इस कारण इसे हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं।
और आगे हम लोग देखते हैं कि इस परिपक्व, जो ये परिपक्व था हड़प्पा संस्कृति का केंद्र जो है, केंद्र स्थल, ये पंजाब और सिंधु के मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता है, अतः इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? क्योंकि ज्यादातर हिस्सा पंजाब और सिंधु के पास पड़ता है मुख्यतः, इसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। अब यहां पर अब हम लोग को ये पढ़ना है कि इसके क्या-क्या प्रमुख स्रोत भी रहे हैं। आइए इस पीपीटी के माध्यम से हम लोग देखेंगे, उसके बाद आगे तथ्यों को लेकर हम आपके साथ क्रमवार रूप से चलेंगे। यहां पर, यहां पे कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के कालखंड के निर्धारण को लेकर विभिन्न विद्वानों के बीच गंभीर मतभेद भी है। विद्वानों ने सिंधु घाटी सभ्यता को तीन चरणों में विभक्त किया है। आइए देखते हैं कि विद्वानों ने भी क्या किया है कि जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी इसे तीन भागों में बांट रखा है। कहां कहां? पहला, प्रारंभिक हड़प्पा संस्कृति अथवा प्राक हड़प्पा संस्कृति, माने यह बत्तीस सौ ईसा पूर्व से लेकर छब्बीस सौ ईसा पूर्व तक थी। ये थोड़ा आपके काम आने वाला है, इसकी जहां जरूरत पड़े स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा या क्लास में नोट्स बनाते चले, क्योंकि मेरे द्वारा ये क्लास आप सभी के लिए निःशुल्क देश हित में राष्ट्रहित में है। दूसरा, हड़प्पा सभ्यता अथवा परिपक्व हड़प्पा सभ्यता, यह छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक, माने हड़प्पा सभ्यता अथवा जो परिपक्व हड़प्पा सभ्यता है यह छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक। आगे हम लोग देखेंगे उत्तरवर्ती हड़प्पा संस्कृति अथवा परवर्ती हड़प्पा संस्कृति, ये उन्नीस सौ से लेकर तेरह सौ ईसा पूर्व है। तो ये तीन भागों में, तीन कालखंडों में इसे बांटा गया है, तोड़ा गया है या डिवाइड करके रखा गया है। आप चाहें तो इन सभी की स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं अगर आपको लगता है कि नहीं ये आपके काम का है तो। आइए हम आगे देखते हैं। देखिए, पूरे सेशन समाप्त होने के बाद हम लोग कोशिश करेंगे कि मानचित्र के माध्यम, माइंड मैप कॉन्सेप्ट के माध्यम से इस पूरे तथ्य को, इस पूरे सीरीज को पढ़ने का हम प्रयास करेंगे। यहां तक अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो जेहन में, तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से। और इस जो डायग्राम आपके सामने है, इस डायग्राम का जो दिमाग में नोट्स जिसे कहते हैं वो आप रख सकते हैं ताकि हम और आप जब इसे पढ़ें तो ये काफी आसान सा नजर आने लगे। चलिए अब हम यहाँ पे देखेंगे कि ये, ये दिशा है। दिशा पहले आप लोग समझने का प्रयास करिएगा, वैसे आप लोग कहीं ना कहीं दिशाओं से परिचित होंगे। ऊपर क्या है? नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो अगर सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो जो हड़प्पा सभ्यताएं की सीमाएं हैं हम उनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, उनके बारे में हम समझने जा रहे हैं। यहां पर क्या है? मांडा, जम्मू कश्मीर, यह उत्तरी सीमा है। यह कौन सी सीमा है? मांडा उत्तरी सीमा, जम्मू कश्मीर। प्रारंभ में तो यह लग रहा था कि यार ये तो सिंधु के आसपास है।
ये लग रहा था जब इसकी खोज हुई थी तो प्रारंभ में क्या था, ये पश्चिम पंजाब के हड़प्पा, उसके बाद मोहनजोदड़ो के पास खोज हुई, मैंने पंजाब के पास हुई, फिर मोहनजोदड़ो के पास हुई, फिर लगा यार यही सब सभ्यता है, इसलिए इसे सिंधु घाटी तक ही सीमित माना गया और कहा गया ये सिंधु घाटी सभ्यता। लेकिन जब खुदाई की गई तो ये पता चला कि ये नॉर्थ में मांडा जम्मू कश्मीर जो उत्तरी सीमा है और दक्षिणी सीमा दैमाबाद, देखिएगा ये महाराष्ट्र में है, शायद आपको दिख नहीं रही होगा, यह है दैमाबाद, ये क्या है, ये साउथ में, ये दक्षिणी सीमा हो गई। आलमगीरपुर मेरठ, शायद आपको दिख रहा होगा, ये है आलमगीरपुर, ये क्या है आलमगीरपुर, आलमगीरपुर, ये मेरठ में है। ये कहां पे है, मेरठ। मेरठ कहां पर है, यूपी, मेरठ यूपी में है। ये क्या है, ईस्ट सीमा, यह है इसकी पूर्वी सीमा। वहीं हम बात करते हैं इसकी जो पश्चिमी सीमा है सुतकांगे डोर है। क्या है ये, सुतकांगे डोर है, ये बलूचिस्तान में है। ये पश्चिमी सीमा कहाँ है, ये बलूचिस्तान में है। ये क्या है इसकी वेस्ट पश्चिमी सीमा है सुतकांगे डोर। इस प्रकार हम लोगों ने इसकी जो सीमा थी वो हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ लिया। अब यहाँ एक मन में आता है कि अब अच्छा, अब हम लोगों ने इसकी सीमा देख लिया, अब इसके अध्ययन के स्रोत क्या क्या हैं बताइए। अब यहां पर टेराकोटा फिगर्स हैं, माने मूर्ति मूर्तियां हैं। अगर अध्ययन के स्रोत की बात की जाए कि अध्ययन के स्रोत क्या क्या है, माने किस आधार पर हम सिंधु घाटी सभ्यता का अध्ययन कर सकते हैं। महल और खंडहर है जिससे हम अध्ययन कर सकते हैं। लोथल से प्राप्त बेलनाकार मोहरे हैं, मोहनजोदड़ो से प्राप्त बाट है, धौलावीरा से प्राप्त चित्रकार लेख है, जिसके आधार पर हम लोग क्या कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं और उस अध्ययन के आधार पर हम इस सभ्यता तक आसानी से पहुंच बना सकते हैं। ठीक है, उस सब के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, सभ्यताओं को पढ़ पा रहे हैं, सभ्यताओं को जान पा रहे हैं कि ऐसी भी सभ्यताएं हमारे देश में थी जिसे हम सिंधु घाटी सभ्यता कहते थे। इसके अलावा भी है जो आप पढ़ सकते हैं, चक्र की आकृति थी, फिर मेसोपोटामिया से प्राप्त जो बेलनाकार मोहर थी जिससे यह भी पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता मेसोपोटामिया से भी जुड़ी हुई थी। फिर लोथल से हाथी के दांत के माप के पैमाने मिले हैं जिससे ये लगता है कि हाँ यार वहां के लोग इतना भी चीजें जानते थे। ठीक, फिर अध्ययन स्रोत से साहित्यिक साक्ष्य भी कुछ मिले हैं और वह लिपि अभी तो पढ़ी नहीं जा सकी, चित्रात्मक लिपि थी। अब सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र विस्तार था जो हम लोगों ने भी पढ़ा वो यही है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्रीय विस्तार था ये लगभग भारत भूमि पर लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में त्रिभुजाकार स्वरूप में फैला है। यह सवाल आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है, कैसा फैला हुआ है, त्रिभुजाकार आकार में फैला हुआ है। आगे हम लोग देखेंगे जब हम इसका रिवीजन सीरीज पढ़ेंगे, माइंड मैप कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, शॉर्ट में आपको पूरी history जब पढ़ने को मिलेगी तो ये आपके काफी काम आने वाला है।
ये उत्तर में माडा, ऊपर हम लोगों ने पढ़ा है, जम्मू कश्मीर, दक्षिण में दैमाबाद महाराष्ट्र तक, पूर्व में आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश मेरठ, और पश्चिम में सुतकांगे डोर जो है ये पाकिस्तान तक फैली हुई, बलूचिस्तान तक फैली हुई है, जो ऊपर हम लोगों ने पढ़ लिया। मतलब अगर इस बात करें, यह सभ्यता सौराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश इत्यादि क्षेत्रों में भी फैला हुआ है। यह परीक्षा के लिए उपयोगी, आप इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। यहां से परीक्षा में सवाल खूब झोला भर भर के आते हैं। अब है सिंधु घाटी सभ्यता के कालीन, हड़प्पा कालीन स्थल एवं खोजकर्ता, उत्खननकर्ता, माने जो हड़प्पा कालीन स्थल की खोजकर्ता, उत्खननकर्ता थे, इनके बारे में भी पूछा जाता है। कई बार पूछा जाता है काल निर्धारण, तो देखिए जो काल निर्धारण है ये कार्बन डेटिंग जो है कार्बन 14 के आधार पर ही माना जाता है। वैसे अगर देखा जाए तो इसके काल निर्धारण में कई मत हैं, अलग-अलग विद्वान द्वारा इसका काल निर्धारण अलग-अलग किया, यह भी परीक्षा में पूछ ले जाते हैं। लेकिन जो सबसे सर्वमान्य है वो आगे हम लोग आपको बताएंगे कि कार्बन डेटिंग के आधार पर सिंधु घाटी सभ्यता की उम्र क्या है, उसकी सभ्यता का समय क्या है, वो भी हम आप लोग को इस वीडियो सेशन में आगे चर्चा करेंगे। वैसे फिलहाल इस पूरे नोट्स के माध्यम से आपके सामने आएगा। मोहनजोदड़ो बहुत इंपॉर्टेंट, ये पूरा इंपॉर्टेंट है, आप इसके स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। मोहनजोदड़ो राखल दास बनर्जी और मार्टिमर व्हीलर द्वारा। वैसे क्लास खत्म हो इसके नोट्स आपको मिल जाएगी, उसके लिए आप लोग टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके जुड़ जाइएगा। जो लोग अभी तक टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं वो लोग दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़े रहेंगे। अब देखिए मार्टिमर व्हीलर, अब दूसरा हड़प्पा, दयाराम साहनी, माधव स्वरूप वत्स एवं व्हीलर। कई बार मिलान करने के लिए आता है तो कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए इसको लिख लीजिएगा। चौहुंदड़ो ये गोपाल मजुमदार एवं अर्नेस्ट मैके, लोथल रंगनाथ राव, कालीबंगा अमलानंद घोष एवं ब्रजवासी लाल, बनवाली रविंद्र सिंह बिष्ट, रोपड़ यज्ञदत्त शर्मा, सुतकांगे डोर सर मार्क ऑरेल स्टाइन। तो ये ऐसे हैं जो हड़प्पा कालीन सभ्यता जो उनके उत्खननकर्ता के बारे में आपको दिया गया है। बाद में हम इसके माइंड मैप कॉन्सेप्ट जब पढ़ेंगे तो कोशिश करेंगे यह कॉन्सेप्ट आपका और अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक, अब यहां पर आपके मन में बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे कि क्या सर संध के, अब हम देख रहे हैं परीक्षाओं का ट्रेंड जब बदल रहा है तो जिस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं उस तरह की अब आपको तैयारी की भी जरूरत पड़ेगी, तो उस तरह की तैयारी को भी हम लोग आगे लेकर चल रहे हैं। अब यहां पर हड़प्पा में और क्या क्या चीजें हैं पढ़ने लायक। अब देखिए यह स्थल हड़प्पा की अगर हम बात करें, अगर एक टॉपिक छोटा सा हड़प्पा ले ले, तो आपके मन में बहुत सारी बातें आएंगी हड़प्पा को लेकर। तो आपके मन में क्या-क्या बातें आ रही हैं हड़प्पा को लेकर, एक बार बताइएगा। देखिए, सबसे पहले मैं जान लेते हैं हड़प्पा सभ्यता की क्या-क्या विशेषताएं थी। क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं हड़प्पा सभ्यता क्या-क्या विशेषताएं थी? यह भारत की पहली नगरीय सभ्यता थी। यह भारत की पहली नगरीय सभ्यता थी। अगर इसके नगर नियोजन की बात की जाए ना, नगर नियोजन हड़प्पा सभ्यता की अगर हम नगर नियोजन की बात करें, आगे हम लोग पढ़ेंगे इसके नगर नियोजन कैसा था, कोई बता सकता है कमेंट करके? हाँ, ये निःशुल्क क्लास आप लोग E-Learning With Durgesh के फेसबुक और यूट्यूब पर कहीं भी देख सकते हैं और हम चाहेंगे आप लोग क्लास सेशन में बने रहें। तो इसका नगर नियोजन कैसा था? अगर हम नगर नियोजन की बात करें तो इस सभ्यता का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यही था कि यह संपूर्ण नगर दो असमान भागों में विभाजित था, दो असमान भागों में बटा हुआ था। पहला दुर्गीकृत था, दुर्गीकृत माने दुर्ग का बना। दूसरा भाग अनावृत है। कुछ स्थानों पर जो एक विभाजन लोथल दोनों खंडों का दुर्गीकरण मिला। कालीबंगा नगर के मध्य में स्तरीय विभाजन धौलावीरा भी देखने को मिलता है। मतलब नगर नियोजन था, एक तरफ अनावृत है, दूसरी तरफ दुर्गीकृत था। तो कहीं ना कहीं ये सिंधु घाटी सभ्यता को मजबूत करता है। और ये चेस बोर्ड की तरह नगर बसे हुए थे, यहाँ पे जो नालियां थी, माने हड़प्पा नगर नियोजन व्यवस्थित था। ये नगर आयताकार थे या वर्गाकार आकृति में मुख्य सड़क और चौड़ी गलियों के ग्रिड पर आधारित थे। माने जो चेसबोर्ड आपने देखा होगा, उस चेसबोर्ड के आधार पर ये नगर आयताकार वर्गाकार आकृति में, यूं कह सकते हैं आयताकार या वर्गाकार जो आकृति चेसबोर्ड की आकृति की तरह, या यूं कह सकते हैं इस तरह नब्बे अंश के कोण पर, नब्बे अंश के कोण पर करते थे। और जो मुख्य सड़क और चौड़ी गलियों के ग्रिड पर आधारित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जानना जरूरी है। आज की बात नहीं हो रही है, तेईस सौ पचास ईसा पूर्व की बात हो रही है। कई जगह अलग अलग विद्वान कोई पैंतालीस ईसा पूर्व मानता है, कोई पांच हजार ईसा पूर्व मानता है, कोई पैंतालीस ईसा पूर्व मानता है, लेकिन हम कार्बन डेटिंग वाला ही पढ़ेंगे। जो नगर था ना, ये मुख्य मार्ग उत्तर से दक्षिण जाता था। नगर का जो मुख्य मार्ग था ये कैसे जाता था? उत्तर से दक्षिण जाता था, और दूसरा मार्ग पूरब से पश्चिम पर। माने अगर जो मार्ग थे ना वो इस तरह से थे, माने एक दूसरे को समकोण पर काटते थे। एक दूसरे कैसे काटते थे? समकोण पर काटते थे। अगर मोहनजोदड़ो की बात करें तो मोहनजोदड़ो के मुख्य सड़क राजपथ की चौड़ाई अन्य सड़कों की चौड़ाई से लगभग पौने तीन मीटर से लेकर तीन दशमलव छह छह मीटर तक थी। गलियां एक दशमलव आठ मीटर तक चौड़ी होती थी। माने जो गली होती थी एक दशमलव आठ मीटर तक चौड़ी होती थी। तो कहीं ना कहीं ये उस समय के लोगों की सोच बताता है, उस समय के लोग माने किस तरह, माने आज की बात नहीं हो रही है, ये सिंधु घाटी सभ्यता की बात हो रही है, उस समय के लोग कैसे सोचते थे।
जो सड़क होते थे, सड़कों के किनारे पानी उतारने के लिए नाली की व्यवस्था की गई थी, जिसमें कूड़ा करकट एकत्रित करने के लिए जगह जगह मेनहोल बनाया गया। जैसे अगर नाली बह रही है तो बीच में मेनहोल बना दिया गया ताकि जो कूड़ा करकट है उस मेनहोल में चला जाए और सफाई की जाए, पानी आगे बढ़ जाए। नालियों तथा मेनहोल का ढक्कन रखता था, माने नालियों और मेनहोल का ढक्कन रहता था। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता उसकी बात हो रही है जो एक नगरी की सभ्यता थी। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि भवन निर्माण में क्या विशेषता थी। फिलहाल अभी यहां देख लेते हैं हड़प्पा के बारे में। हड़प्पा जो है ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित जो मोंटगोमरी जिले के रावी नदी के बाएं तट पर ये एक पूरा स्थल स्थित है। हड़प्पा के जिले या जो वंशावशेष थे के विषय में सबसे पहले जानकारी चार्ल्स मेसन ने दी थी। किसने दी थी? चार्ल्स मेसन ने दी थी 1826 में। ठीक है, यहां पे देखिए 1826 में एक अंग्रेज पर्यटक चार्ल्स मेसन ने हड़प्पा के टीले के विषय में जानकारी दी थी। और यह क्या था? यह वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी जिले में स्थित है। यह सबसे पहले उत्खनन कार्य किया गया और यह रावी के तट पर स्थित है। इसके बाद हड़प्पा स्थल की विधिवत खुदाई 1921 में श्री दयाराम साहनी के नेतृत्व में शुरू हुई। इसके बाद इसका जो लगातार जो खुदाई थी 1921 में दयाराम साहनी ने सर्वेक्षण किया। 1923 में इसका नियमित उत्खनन शुरू हुआ, मतलब इसकी जो नियमित उत्खनन था ये 1923 से शुरू हुआ। 1926 में माधव स्वरूप वत्स ने, 1946 में मार्टिमर व्हीलर ने व्यापक स्थल पर उत्खनन कराया था। और ये जो हड़प्पा शहर है ना, दो भागों में बटा था। पश्चिमी भाग दुर्ग है जिसमें चारों ओर से दीवारें से घेरा हुआ है। यह दीवार कच्ची ईंटों से बनी है और बाहर पक्की ईंटें से ढक दिया गया है। और जो पूर्वी भाग था वो रिहायशी इलाका था, मजदूरों की बस्ती, मजदूरों का आवास और अन्नागार और दो कतारों में श्रमिक आवास मिले। माने श्रमिकों के आवास जो थे वो दो कतारों मिले। मजदूरों की बस्ती मिली, मजदूरों के आवास मिले और दो कतारों में श्रमिक आवास भी मिले हैं। यहां छह छह के दो कतारों में धान्य कोठार भी मिले हैं। अनाजों को दबाने के लिए चबूतरे और उनकी दीवारों में जौ एवं गेहूं के दाने मिले हैं। तो यहां पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो उस समय जो हड़प्पा थी उसकी सोच देखिए, हड़प्पा वासियों के लोगों की सोच, माने मजदूरों के लिए भी उन लोगों ने इतनी चीजें कर रखी थी, तो जो परीक्षा के लिए कहीं ना कहीं उपयोगी होती है। अब आगे हम लोग देखेंगे, आपके लिए कुछ अहम बिंदु मिल जाए।
ये सिंधु घाटी सभ्यता में ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। यहां पर एक बर्तन पर मछुआरे का चित्र मिला। एक बर्तन पर क्या मिला? मछुआरे का चित्र बना मिला है। शंख बना हुआ बैल प्राप्त हुआ। ध्यान दीजिएगा, शंख का बना हुआ बैल प्राप्त हुआ। यहां कब्रिस्तान के क्षेत्र में आर थर्टी सेवन माने आर सैंतीस नामक कब्र में ताबूत मिला है। यहां एक प्रसाधन केस प्राप्त हुआ है। सिंधु सभ्यता की अगर हम बात करें तो सिंधु सभ्यता की सबसे ज्यादा अभिलेख युक्त मोहरे, सिंधु सभ्यता की सबसे ज्यादा अभिलेख युक्त जो मोहरे थी वो हड़प्पा से ही मिली है। कहां से मिली है? हड़प्पा से मिली है। जबकि सर्वाधिक संख्या में मोहरे तो मोहनजोदड़ो से मिली है। संख्या सर्वाधिक तो मोहनजोदड़ो से थी, लेकिन सिंधु घाटी सबसे सर्वाधिक अभिलेख युक्त मोहर माने अभिलेख युक्त जो मोहर थी वो हड़प्पा से मिली थी, जबकि सबसे ज्यादा संख्या में मोहरे मोहनजोदड़ो में मिली थी, लेकिन अभिलेख युक्त तो हड़प्पा से मिली थी। सिर के बल खड़ी माने उल्टी सिर के बल खड़ी नग्न स्त्री का चित्र भी मिला है, जिसके गर्भ से एक पौधा निकला हुआ दिखाई दे रहा है। माने सिर के बल से एक नग्न स्त्री का चित्र मिला जिसके गर्भ से पौधा निकला दिखाई देता है। अब बताइए, अगर किसी स्त्री के गर्भ से पौधा निकला हुआ दिखाई दे, उल्टी नग्न हो, उसका क्या घोतक हो सकता है? आपके हिसाब से आप इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और आप इतिहास को पढ़ रहे हैं, इतिहास को समझ रहे हैं और नोट्स बना रहे हैं, तो आपके हिसाब से क्या निकल रहा है? नटराज की आकृति जैसी, नटराज की आकृति जैसी स्लेटी चूने की पत्थर की नृत्य मुद्रा वाली मूर्ति भी मिली है। अब इससे लगता है नृत्य मुद्रा वाली अगर मूर्ति मिली है तो इसका क्या मतलब होगा? क्या उस समय उससे भी लोग परिचित थे? ठोस पहिए तो छतरी से युक्त तांबे की बनी इक्का गाड़ी मिली है। माने ठोस पहिए से छतरी युक्त तांबे की बनी इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है। एक मुहर पैर में सांप दबाए गरुड़ का चित्र, माने एक ऐसी मुहर मिली है जो पैर में सांप दबाए गरुड़ का चित्र है। सोलह भट्टियों के साथ मिले हैं और काजल की डिबिया भी मिली है, मतलब हड़प्पा सभ्यता से काजल की डिबिया भी मिली है। अब हम लोग आगे देखेंगे इस सिंधु घाटी सभ्यता में हड़प्पा में आपके इस नोट्स में क्या-क्या चीजें हैं जो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। यहां पर हमने देखा इस स्थल पर आबादी वाले क्षेत्र के दक्षिणी भाग में एक कब्रिस्तान हुआ, जिससे विद्वानों ने कब्रिस्तान एच का नाम दिया था, जो ऊपर हमने बताया ना थर्टी सेवन था। ऊपर हम लोगों ने बात किया कि यहाँ कब्रिस्तान क्षेत्र में आर सैंतीस नामक कब्र के ताबूत मिला था। कौन सा था? Are thirty seven.
हड़प्पा से हमें विशाल अन्नागार के साक्ष्य भी मिले हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट, कैसे मिले हैं? विशाल अन्नागार के साक्ष्य भी मिले, जो ऊपर हम लोगों ने चर्चा किया है। सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई से प्राप्त हुई तमाम संरचनाओं में दूसरी सबसे बड़ी संरचना है। माने सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई से प्राप्त तमाम संरचनाओं में दूसरी सबसे बड़ी संरचना हड़प्पा सभ्यता की है। इस अन्नागार में छह छह की दो पंक्तियां में कुल बारह विशाल कक्ष निर्मित पाए गए। जो अन्नागार था इसमें छह छह की पंक्तियों में, कितने की पंक्तियों में? छह छह की। यहाँ पे मैंने बताया छह छह की कतारों में धान्य के कोठार मिले हैं, जो अनाजों को दबाने के लिए चबूतरा था उसकी दरारे में जौ गेहूं के दाने मिले, जिससे स्पष्ट होता है कि इस अन्नागार में छह छह की दो पंक्तियों में कुल बारह विशाल कक्ष से निर्मित पाए गए। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसपे ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया था, ऊपर हम लोगों ने इस पे लेक्चर में देखा। हमने देखा कि हड़प्पा में से हमें एक पीतल की इक्का गाड़ी मिली है, तांबे की, तांबे की एक इक्का गाड़ी मिली है। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा एरर था, उसे आप लोग सही कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार यहाँ से परीक्षाओं में सवाल आते हैं तो फिर गलती हो जाती है। तो देखिए, जो जहाँ पे ठोस पहिए तथा छत्रयुक्त नीचे बनी इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है, किसकी? तांबे की बनी हुई। इसी स्थल पर स्त्री के गर्भ से निकलते हुए पौधे वाली एक मृणमूर्ति भी मिली है। समूचे हड़प्पा सभ्यता में हमें सबसे अधिक अभिलेख युक्त मोहरें यहीं से प्राप्त हुई है। अभिलेख युक्त मोहर यहीं प्राप्त हुए और सबसे ज्यादा जो मोहर मिली है वो मोहनजोदड़ो से मिली है, जो ऊपर मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर हम लोगों ने हड़प्पा सभ्यता से जुड़ी उन महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ लिया। बाकी जो ये नोट्स आप लोग पढ़ेंगे, एक शॉर्ट नोट्स है, रिवीजन नोट्स है, कंप्लीट जो नोट्स है आपको वो आपको मिल जाएगा, तो आप उसे अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। उसके लिए आप टेलीग्राम पर जुड़े रहेंगे तो आपको और सारी चीजें पढ़ने को, देखने को ज्यादा से ज्यादा मिल जाएगी। यहाँ तक अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो, तो मैं चाहूंगा कि आप लोग उसे डिस्कस कर सकते हैं। जो लोग इस वीडियो को देख पा रहे हैं, चाहे इसे फेसबुक पे देख रहे हैं, चाहे इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं। अब हम लोग चलते हैं इसके नए सेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। आगे है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो पढ़ने से पहले हम कुछ अन्य बातों पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, मोहनजोदड़ो भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो हम पहले जानते हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता हमने हड़प्पा को पढ़ लिया, अब उस सिंधु घाटी सभ्यता में जो भवन निर्माण हुए थे वो कैसे थे, ताकि जो मोहनजोदड़ो को पढ़े या हड़प्पा को पढ़े तो हमारे आपके कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। जो भवन निर्माण थे, माने इस सभ्यता में बड़े बड़े भवन मिले हैं, जिसमें महान स्नानागार था, आगे अभी हम लोग को पढ़ना है, पुरोहित आवास थे, अन्नागार था, अभी हम लोगों ने पढ़ा ना हड़प्पा में विशाल अन्नागार मिला था, सभा भवन मिले थे। तो अगर हम जो मोहनजोदड़ो पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि मोहनजोदड़ो हमारे सामने है, इस मोहनजोदड़ो में एक महत्वपूर्ण बात है आपके लिए कि मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत अन्नागार थी। सबसे बड़ी इमारत क्या थी? अन्नागार थी, जो 45 मीटर लंबी और 15 मीटर चौड़ी थी। अभी आगे मिलेगा 45 इंटू पंद्रह।
अभी आगे हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये अन्नागार दुर्ग के भीतर था, ये अन्नागार जो था ये दुर्ग के भीतर था। और ऊपर हम लोगों ने भी देखा कि हड़प्पा के प्रत्येक मकानों में अनेक कमरे, कुएं, स्नानागार और आंगन होता था। हड़प्पा में पीछे देखा हम लोगों ने। यहां फर्श भी कच्चा होता था, केवल कालीबंगा के फर्श पक्कीकरण के साक्ष्य मिले हैं। केवल कालीबंगा ही ऐसा है आगे मिलेंगे जहां के फर्श पक्कीकरण के साक्ष्य मिले हैं, बाकी हर जगह जो फर्श होते थे वो कैसे होते थे, कच्चे ही होते थे। तो कहीं ना कहीं ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब अगर आपने यहां तक पढ़ लिया, यहां तक समझ लिया, अब और बातें आपके जेहन में आएंगी कि मोहनजोदड़ो का हड़प्पा के जो भवन के स्तंभ कम प्रयोग हुआ, माने मोहनजोदड़ो का हड़प्पा के भवनों में स्तंभ कम प्रयोग हुए हैं। यहां पर कहीं चतुर्भुजाकार, कहीं वर्गाकार स्तंभ भी मिले हैं। मकानों के जो औसत आकार थे वो कितने थे? 30 मीटर। माने मकानों के जो औसत थे वो कितने थे? 30 मीटर थे। ये भी आप लोग को जानना जरूरी है। यहां से भी परीक्षा में आपके सवाल। ईंटों का आकार पता किसी को? ईंटों का आकार पूछा है, परीक्षा में पूछा जा चुका है। ईंटों का आकार, ईंटों का आकार चार अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में ईंटें होती थी, जो ये परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और हम चाहेंगे इस तरह के तथ्यों को आप लिख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। फिर भी अगर कोई संशय है, कोई सवाल आपके मन में या जहन में है तो आप यहां पर पूछ सकते हैं। ठीक, अब इस मोहनजोदड़ो की तरफ हम लोग बढ़ेंगे और ये देखेंगे मोहनजोदड़ो में क्या इंपॉर्टेंट है। मोहनजोदड़ो का सिंधी भाषा में शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। माने मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है? मृतकों का टीला। क्या है? मृतकों का टीला। यह वर्तमान में पाकिस्तान में सिंधु के लरकाना जिले में स्थित है। यह स्थल सिंधु नदी के तट पर स्थित है। यह कहां पर है? सिंधु नदी के तट पर स्थित है। यह स्थल 1922 में राखल दास बनर्जी, राखाल दास बनर्जी के द्वारा खोजा गया था 1922 में। और ये कहां पर है? ये लरकाना में है और सिंधु नदी के किनारे है। माने मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ आपने देखा मृतकों का टीला है। यहां के दुर्ग क्षेत्र में एक सभागार, क्या मिला है? एक सभागार, पुरोहितों का आवास, महाविद्यालय, महास्नानागार के साक्ष्य मिले।
मोहनजोदड़ो के भवन पक्की ईंटों से बने थे। मकानों में आंगन, रसोई, कुआं, स्नानागार आवश्यक रूप से जुड़े होते थे। मकान यहां प्रायः तीन मंजिले के होते थे। इस स्थल पर उत्खनन कार्य 1922 में श्री राखलदास बनर्जी के नेतृत्व में हुआ था। इस स्थल में हमें एक विशाल स्नानागार के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। ठीक, यहाँ के दुर्ग क्षेत्र में एक सभागार, पुरोहितों का आवास, महाविद्यालय और महान स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं। और यहाँ मकान पक्की ईंटों के थे, प्रायः तीन मंजिले थे। तो ये आप देख लीजिए मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार। आगे हम लोग इसके बारे में देखेंगे, पढ़ेंगे। यहाँ सड़कों का जाल बिछा हुआ था, यहाँ सड़कों का जाल बिछा हुआ था। यहाँ घर का प्रवेश द्वार सड़क पर नहीं होकर गली में होता था। यहाँ पे जो घर का प्रवेश द्वार होता था ये सड़क पर नहीं होता था, ये गली में होता था। यहाँ पर सड़कें ग्रिड प्रारूप में बनी हुई थी। ठीक, यहाँ से मिली सबसे बड़ी इमारत विशाल अन्नागार है। मैंने सबसे बड़ी इमारत की बात करें, अन्नागार ही है। सर्वाधिक मोहरें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई। सर्वाधिक मोहरें ऊपर मैंने बताया था मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई, लेकिन हड़प्पा स्थल से सर्वाधिक अभिलेख युक्त मोहरें प्राप्त हुई। ये बहुत कंफ्यूजन है, इसलिए आप इसे रट लीजिएगा या स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख लीजिएगा। आप सभी लोग जो लोग सेशन को लाइव देख पा रहे हैं, ठीक। हाँ तो माइक कॉन्टेक्ट मेरा क्योंकि कैमरा ऊपर लगा होता है ना, तो इसलिए थोड़ा सा ऊपर देखना पड़ता है। यहां से प्राप्त हुई अन्य प्रमुख अवशेषों में शामिल कांसे की नर्तकी की मूर्ति, मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति, सूती कपड़ा, अलंकृत दाढ़ी वाला पुजारी आदि है। यहां 16 कमरे का बैराक मिला था। एक श्रृंगी पशु आकृति वाले मुहर, हाथी का कपाल, खंड सेल खड़ी का बाट, हाथ हिलाने वाले बंदर, गिलहरी, तीन बंदर प्राप्त हुए थे। उसके अलावा यहाँ पर कांसे की नर्तकी की मूर्ति, मुद्रा पंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति, सूती कपड़ा, अलंकृत दाढ़ी वाला पुजारी आदि यहाँ पर मिले थे। तो यहाँ तक आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो गया हो तो हम चलें आगे की तरफ, चौहुंदड़ों की तरफ। अब चौहुंदड़ों के बारे में आपने क्या पढ़ा? मैंने अगर चौहुंदड़ों के बारे में हम बात करें तो चौहुंदड़ों से आपको क्या-क्या चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट रूप से मिल पाएंगी। चौहुंदड़ों की बात करें तो चौहुंदड़ों जो है वर्तमान में, चौहुंदड़ों जो है वर्तमान में पाकिस्तान में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पर उत्खनन कार्य 1935 ईस्वी में अर्नेस्ट मैके के नेतृत्व में किया गया था।
अर्नेस्ट मैके के नेतृत्व में कब किया गया था? 1935 में किया गया था। चौहुंदड़ो सिंध। लेकिन और कुछ विशेष बातें हैं। 1931 में एजी मजुमदार के प्रयास में इस स्थल की खोज हुई और 1935 में मैके ने इस कार्य को आगे बढ़ाया था। दोनों इंपॉर्टेंट है। 1931 में एनजी मजुमदार जो थे के प्रयास इस स्थल की खोज हुई थी, मजुमदार ने इसकी खोज की थी, लेकिन 1935 में अर्नेस्ट मैकल ने के नेतृत्व में क्या हुआ, इस काम को आगे बढ़ाया गया। वर्तमान में सिंधु, मैंने ऊपर लिखा ना, वर्तमान में ये जो सिंध में मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है, दक्षिण किनारे बाएं स्थित है ये कह सकते हैं। यहां पर मनके बनाने के साक्ष्य मिले। क्या बनाने के? मनके बनाने के साक्ष्य मिले हैं। मतलब यहां पर शहरीकरण का अभाव था। क्या था? शहरीकरण का अभाव था। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। यहां पर शहरीकरण का अभाव था। इस स्थल विभिन्न प्रकार के मनके, उपकरण, मोहरे इत्यादि प्राप्त हुए। यहां पे मनके बनाने के साक्ष्य मिले हैं। सौंदर्य प्रसाधन में लिपस्टिक, जानते हैं लिपस्टिक जो लिप पे लगाई जाती है, महिलाएं इसका प्रयोग करते हैं लिपस्टिक। इत्र रखने के लिए बर्तन के साक्ष्य चौहुंदड़ो सिंध से मिले हैं। यहाँ ईंटें जो है ना वक्राकार ईंट मिली है, जो ईंट थी वक्राकार ईंट मिली है यहां पर। इस आधार पर विद्वानों ने अनुमान लगाया जाता है कि चौहुंदड़ों में मनके निर्माण का कार्य होता था, इसलिए इस स्थल को सिंधु घाटी सभ्यता का औद्योगिक केंद्र माना जाता है। परीक्षा में पूछ लेता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का औद्योगिक केंद्र क्या था, तो चौहुंदड़ो जो था वह सिंधु घाटी सभ्यता का क्या था, औद्योगिक केंद्र था, क्योंकि यहां पर मनके का निर्माण कार्य किया जाता था। चौहुंदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र ऐसा स्थल है जहां से हमें वक्राकार ईंटों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अभी ऊपर हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया। एकमात्र ऐसा स्थल है जहां पर क्या मिले हैं, वक्राकार ईंटें मिली है। ऊपर जैसा कि मैंने बताया, सौंदर्य प्रसाधन, लिपस्टिक और इत्र रखने के लिए बर्तन के भी साक्ष्य मिले हैं। कहां से? चौहुंदड़ो सिंध से। अब हम और आगे चलते हैं आपके साथ। अगला है कालीबंगा। कालीबंगा ये राजस्थान के हनुमानगढ़ के पास है और यहां से परीक्षाओं में खूब सारे सवाल आते हैं। ये राजस्थान राज्य से लुप्त हो चुकी है घग्गर नदी के किनारे स्थित था। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ था काले रंग की चूड़ियां। क्या था? काले रंग की चूड़ियां। इसका जो उत्खनन था ये उन्नीस सौ तिरपन के अमलानंद घोष के नेतृत्व में और 1960 में बी के थापर के नेतृत्व में हुआ था। दुर्ग का जो आकार था ये वर्गाकार था। दुर्ग का जो आकार था ये वर्गाकार था। ईंट के चबूतरे पर सात हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। कितने? सात हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। अब यहां पर चाहे तो स्क्रीनशॉट आप रखते चलिएगा या लिखते चलिएगा। कालीबंगा वर्तमान राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। यह प्राचीन सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष द्वारा की गई थी। कालीबंगा नामक स्थल से हमें जुते हुए खेत के और साथ में दो फसलों की बुआई अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसे लिख रहे हैं या इसे नोट्स बना रहे हैं, चाहे तो आप इसे स्क्रीनशॉट के तौर पर सुरक्षित रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से बहुत ही ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार आपसे कहूंगा, यहां पर क्या क्या है, जुते हुए खेत, एक साथ दो फसलों की बुआई, अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। एकदम रख लीजिएगा। माने दुर्ग का आकार जो था वर्गाकार था, सात हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। सिर्फ नाली के रूप में, सिर्फ जो है नाली के रूप में लकड़ी की पाइप मिली, माने नाली के रूप में लकड़ी की पाइप मिली है, बेलनाकार मुहरे मिली है। यहां की एक मुद्रा में ब्याग बना है, ब्याग एक मुद्रा में। यहां पर एक बालक के शव का कपाल खंड मिला, माने एक बालक के शव का कपाल खंड मिला है जिसमें छह छेद हैं, छह छेद हैं। यह शल्य चिकित्सा का प्रमाण है, माने यह शल्य चिकित्सा का प्रमाण है, माने उस समय ऑपरेशन भी होते थे। यह बात बताता है क्या कालीबंगा में। और कालीबंगा किस लिए प्रसिद्ध है, कोई बता सकता है? यह है कालीबंगा सभ्यता, काले रंग की चूड़ा जिसका शाब्दिक अर्थ है। अभी इसके बारे में और डिस्कस करेंगे, क्योंकि जब हम इसका शॉर्ट नोट पढ़ेंगे, फिर इसके जब एमसीक्यू सॉल्व करेंगे तो कुछ नए सवाल भी हमें आपको मिले। एक बार हम इसके बारे में नॉर्मली डिस्कस कर लेते हैं खाली। यहाँ जल निकासी प्रणाली के साक्ष्य नहीं मिलते, यहाँ पे जल निकासी प्रणाली के साक्ष्य नहीं मिलते, बल्कि नाली के रूप में लकड़ी की पाइप मिली है। यहां से बेलनाकार मोहरे, जैसे ऊपर मैंने बताया, यहाँ पे कैसी बेलनाकार मोहरे मिली हैं। यहाँ की एक मुद्रा में ब्याग मिला है, अलंकृत ईंटों के साक्ष्य मिले हैं, अलंकृत ईंट के साक्ष्य मिले हैं। अगला आपके सामने है लोथल। लोथल से भी सवाल आते हैं, और ये लोथल ये गुजरात राज्य में है। और लोथल के बारे में आपने अभी तक क्या पढ़ा है या आपने क्या सुन रखा है, अगर आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से कमेंट करके बताएंगे तो ठीक है, अन्यथा हम लोग ये पूरी कोशिश करेंगे इस सेशन को हम आपके साथ और आगे लेकर चलें।
देखिए लोथल की बात करें तो ये भोगवा नदी के तट पर स्थित था। कहां पर? ये जो था भोगवा नदी जो है उसके तट पर था और इसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में, यहां पे देखिए दिया है, इस स्थल की जो खोज हुई थी वो कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। माने ये गुजरात के अहमदाबाद में भोगवा नदी के तट पर है। यह स्थल खंभात की खाड़ी के अत्यंत निकट स्थित। कहां पर है? खंभात खाड़ी के अत्यंत निकट और नजदीक स्थित है। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में श्री एस आर राव द्वारा की गई थी। इस स्थल की खोज श्री एस राव द्वारा कब की गई थी? 1957 में की गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता का यह स्थल एक प्रमुख बंदरगाह स्थल है। माने सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख बंदरगाह स्थल है। ये गुजरात के अहमदाबाद जिले के भोगवा नदी के तट खंभात की खाड़ी के पास स्थित है और आयताकार स्थल, स्थल कैसा? ये आयताकार है और इसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में कौन किया था? रंगनाथ राव द्वारा, रंगनाथ राव द्वारा की गई थी। लोथल का शाब्दिक अर्थ क्या कोई बता सकता है? लोथल का शाब्दिक अर्थ क्या है? मुर्दों का नगर। लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी मर्जी, लिखना चाहे ठीक है, नहीं तो फिर कोई बात नहीं। मुर्दों का, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है लोथल का? मुर्दों का नगर। माने ये सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र ऐसा नगर है जहां पे गोदीवाड़ा माने डाकयार्ड के साक्ष्य मिले हैं, जिसका आकार 214 मीटर लंबा, 36 मीटर चौड़ा और लगभग 3.3 मीटर गहरा है। लोथल जो शहर था, इसका जो विभाजन था ना, ये दुर्ग और निचले शहर में नहीं था। यहां पर बर्तन के टुकड़ों पर चावल के दाने लगे का साक्ष्य मिला है। आप यहां पर देख सकते हैं, ये आयताकार है लोथल। सिंधु घाटी सभ्यता के इस बंदरगाह पर स्थल लोथल में विशाल गोदी बाड़ा मिला है, जिसे हम डाकयार्ड कहते हैं, जो 214 मीटर लंबा और चौड़ाई की बात करें तो 36 मीटर और गहराई की बात करें 3.3 मीटर गहरा।
गोदीबाड़ा डार्कयार्ड। लोथल में धान और बाजरे दोनों के साक्ष्य मिलते हैं। इस बंदरगाह स्थल से हमें तीन युगल समाधियों के भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तीन युग्मित समाधि, साथ ही एक ममी का भी उदाहरण मिला है। एक ममी का, एक ममी का भी उदाहरण यहां पर मिला हुआ है। मिट्टी की बनी दो पशु आकृतियां, गोरिल्ला की तरह दिखने वाली मुद्रा, बारहसिंहे की जैसी दिखने वाली मोहरे यहां से मिली है। यहां की जो मोहरे थी और बर्तनों पर बत्तख के ज्यादा चित्र मिले हैं। किसके? बत्तख। साथ ही साथ सांप के चित्रण वाली भी मुद्रा यहां से मिली है। साथ ही साथ सांप के चित्रण वाली मुद्रा भी यहां से मिली है, जो आपके लिए परीक्षा में पूछ ले जाते हैं। अब जो आपके लिए है धौलावीरा। धौलावीरा जो है ये वर्तमान गुजरात के कच्छ जिले की भचाऊ तहसील में स्थित है। ये सिंधु घाटी सभ्यता के कालीन स्थल मानहर और मानसर नदियों के पास स्थित है। धौलावीरा में अन्य सिंधु घाटी सभ्यता के कालीन स्थलों के विपरीत नगर का विभाजन तीन हिस्सों में मिलता है। सिंधु घाटी सभ्यता कालीन अन्य नगरों का विभाजन दो हिस्सों में किया गया था। वो दो हिस्से कौन थे और क्यों थे? क्योंकि हमने देखा कि जो धौलावीरा था, एक सवाल ये आता है कि धौलावीरा का नाम किस आधार पर धौलावीरा पड़ा। क्या आपके पास इस प्रश्न का जवाब है कि इसका नाम धौलावीरा क्यों पड़ा? जो लोग सेशन को देख रहे हैं एक बार कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएंगे इसका नाम धौलावीरा क्यों पड़ा। अगर हम धौलावीरा को आगे देखें तो ये है धौलावीरा की कुछ ऐसी आकृतियां जो आपके पढ़ने के लिए काम आ सकते हैं। स्थल खोज उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ की दशक में, मैं सड़सठ अड़सठ में जगपति जोशी ने किया था। धौलावीरा का अर्थ क्या था मैंने ऊपर आपसे पूछा था। सफेद कुआं, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? सफेद कुआं। इसका भी आकार आयताकार है। अन्य नगर जो थे वो दो भागों में विभाजित थे, लेकिन जो धौलावीरा है ना ये तीन भागों में विभाजित नगर था। ऊपर ऊपर देखिए, ये देखिए, इस विपरीत नगर का विभाजन तीन हिस्सों में था। अन्य जो थे वो दो हिस्सों में थे। दुर्ग था, मध्य और निचला नगर। एक दुर्ग था, मध्य नगर, दुर्ग नगर, मध्य नगर, निचला नगर, लेकिन तीनों भाग जो थे वो दुर्गीकृत थे।
यहां पे जल प्रबंधन का विशिष्ट है, माने यहां जल प्रबंधन बहुत ही बेहतरीन था, जिसमें जल को रोकने के लिए नाली और आपूर्ति के लिए कुआं और बरसाती पानी को भी रोकने की व्यवस्था की। देख लीजिएगा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, या डायग्राम आप देखिएगा, यहाँ पर जल का प्रबंधन बहुत बेहतरीन था, जिसकी जल को रोकने के लिए, जल को रोकने के लिए नाली दिख रहा है आपको चित्र में, जल को रोकने के लिए क्या है, नाली है, और साथ ही साथ आपूर्ति के लिए कुआं भी है। क्या है, आपूर्ति के लिए यहां पर कुएं का, कुएं की भी व्यवस्था की गई है। लेकिन उसके साथ साथ यहां पर और भी चीजें देखिए, बरसाती पानी को कैसे रोका जाए, जल निकासी कैसी हो और पानी की आपूर्ति कैसे हो, इन तीनों की व्यवस्था यहां पर की गई थी। पानी को इकट्ठा करने के लिए 12 मीटर का गड्ढा और 24 मीटर की एक नहर बनी हुई थी, जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। या आयताकार मुहरे बहुत ज्यादा मिले, यहां पर आयताकार जो मुहरे हैं वो सबसे ज्यादा मिले हैं, जिसमें श्रृंगी पशु के चित्र बने होते थे। गुलाबी रंग के बर्तन मिले हैं, यहां पर क्या है, गुलाबी रंग के बर्तन मिले हैं। यहां पे देखिए, यहां पे हमें बांध और कृत्रिम जलाशय के साक्ष्य मिले हैं। यह सिद्ध होता है कि इस नगर में जल प्रबंधन की उत्कृष्ट व्यवस्था थी, ऊपर हमने बताया। इसके अलावा अन्य स्थलों में राखीगढ़ी, संघोल, रोपड़, कोटदारी इत्यादि भी शामिल है। यहाँ पे गुलाबी रंग के बर्तन मिले जिसे पकाकर काले रंग की चित्रकारी की गई है। यह दुर्ग भाग मध्यम भाग के मध्य में अवस्थित है। यहाँ भव्य इमारतें मिली हैं जिसे हम स्टेडियम कहते हैं, माने स्टेडियम के भी साक्ष्य यहाँ पे मिले हैं। और भारत में खोजा गया सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। भारत में खोदा गया या उत्खनित सबसे बड़ा स्थल है। भारत में उत्खनित दूसरा सबसे बड़ा स्थल यह था। अब आप लोग जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से बताइएगा, क्या आप लोगों को ये सिंधु घाटी सभ्यता के इन अहम की पॉइंटों को पढ़ने में या समझने में कोई समस्या हुई तो आप पूछ लीजिएगा। अब यहां पर एक टॉपिक आपके सामने है जो आप शायद देख पा रहे होंगे, सिंधु घाटी सभ्यता में नगर नियोजन। बताइए आप लोग, ये नगर नियोजन में क्या क्या चीज थी, ऊपर मैंने इस पर डिस्कस किया हुआ है। अगर आपको याद होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए कि हम लोगों को नगर नियोजन में क्या क्या चीजें पढ़ी थी। क्या आप हमारे साथ नोट्स बनाते हुए चल रहे हैं? अगर चल रहे हैं तो ठीक है, वरना कितना भी हम लोग पढ़ा ले, यह सेशन आप लोगों को लगेगा यार हम लोग कहाँ से पढ़ रहे हैं या क्या क्या चीजें मिल रही है। बताइए।
चलिए, अगर आप लोग इस सेशन को पढ़ रहे हैं, अगर ये सेशन आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है, अन्यथा हम इस सेशन को और आगे लेकर चलते हैं और ये देखते हैं क्या क्या आपके लिए महत्वपूर्ण है। या जैसा आप कहें, अगर सेशन को पढ़ना चाहें तो ठीक है, वरना फिर और शॉर्ट में पढ़ें। बताइए आप लोग, लगभग एक घंटे होने को आ गए हैं। देखिए, नगर नियोजन के बारे में ऊपर हमने बात कर लिया, ये प्रथम नगर नियोजन था, इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहते हैं। इस कारण क्यों कहते हैं प्रथम नगरीय सभ्यता, वो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे सिंधु सभ्यता में नगर नियोजन कैसा था, सड़कें समकोण पर काटती थी। कैसे काटती थी? ऐसे समकोण पर काटती थी, चेसबोर्ड की तरह। इस प्रकार नगर योजना एक ग्रिड प्रारूप अर्थात जाल पद्धति पर आधारित था, इस तरह से आधारित था। सिंधु घाटी सभ्यता में जल निकासी प्रणाली भी अपना विशेष महत्व रखती थी। इस दौरान शहर में नालियों का जाल बिछा हुआ था, नालियों का जाल बिछा हुआ था, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शायद यहां से आप पढ़ लें और सवाल परीक्षा में। भवन निर्माण के लिए, भवन निर्माण के लिए पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता कालीन प्रत्येक घर में एक रसोई घर और एक स्नानागार होता था। ये इंपॉर्टेंट है, एक रसोई घर एक स्नानागार होता था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। नगर दो हिस्सों में विभाजित था, ऊपर मैंने पढ़ा था आप लोगों ने, संपूर्ण नगर दो भागों में विभाजित था, दुर्गीकृत और दूसरा क्या था, दूसरा भाग क्या था, अनावृत था। माने एक पश्चिमी टीला होता था जिसमें दुर्ग कहते थे, पश्चिमी टीला जिसे दुर्ग कहते थे, जबकि दूसरा हिस्सा पूर्वी टोला होता था जिसे हम निचला नगर कहते थे। क्या कहते थे? निचला नगर, अनावृत भाग जिसे हम निचला नगर या निचला भाग कहते थे, और इसे हम पूर्वी टीला भी कहते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं चाहूंगा आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट रख लें और इसकी पूरी नोट्स आप टेलीग्राम से E-Learning With Durgesh के ऐप से भी प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि पूरी क्लासेज आप सभी के लिए निःशुल्क हैं, देश हित में, राष्ट्रहित में। अब यहाँ पर हम बात कर रहे थे सिंधु घाटी सभ्यता का ये नगर नियोजन कैसा था। यहाँ पर एक बार आप देख लीजिए, फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल, कोई संशय रह जाता है तो एक बार जरूर पूछेगा, ताकि हम लोग इस पर भी पूरी तरह से तथ्यों को पढ़ लें और तथ्यों को समझने का पूरा प्रयास करें। बताइए, किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकता है। अच्छा सिंधु घाटी, अच्छा देखिए यहाँ पर एक टॉपिक यहाँ पे शायद मुझे लग रहा है छूटा हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता में एक छोटा सा टॉपिक है बनावली, लिख लीजिएगा, हेडिंग बना लीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में बनावली।
बनावली के विषय में अगर थोड़ा सा लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा। ये हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है, माने बनावली जो है ये आज के हरियाणा जिले के हिसार में स्थित है। इसकी खोज 1973 में आर एस बिष्ट ने की थी। यहां पर माने बनावली में तांबे की कुल्हाड़ी मिली थी, तांबे की कुल्हाड़ी मिली हुई थी। तांबे का वासा वाराग्य, जो वाराग्य होता है वो यहां पर मिला था, तांबे का वाराग्य, तांबे का वाराग्य बनावली से मिला था। हल की आकृति का खिलौना बनावली से हल की आकृति का खिलौना भी मिला था। और बनावली नगर नियोजन शतरंज के बिसात या जाल के आकार की बनी हुई थी, जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। यहां पर एक नगर था, ये बनावली हो गया। दूसरा था रोपड़, दूसरा क्या था? रोपड़। यह भी परीक्षा में पूछ ले जाते हैं, रोपड़। ये पंजाब के सतलज नदी किनारे स्थित है। और उन्नीस सौ तिरपन चौवन में दत्त यज्ञदत्त शर्मा ने के नेतृत्व में इसकी खोद उत्खनन कार्य किया गया था। और आजादी के बाद सबसे पहले यही खुदाई हुई थी। आजादी के बाद सबसे बड़ी खुदाई जो होती है वो रोपड़ की हुई थी। यहाँ मानव के साथ कुत्तों को भी दफनाने के साक्ष्य मिले। यहाँ पे मानव के साथ साथ कुत्तों को भी दफनाने के साक्ष्य यहाँ पर मिले हुए हैं, इसलिए ये आपके लिए काफी अहम और काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो जो लोग इसे पढ़ रहे हैं वो इसे समझ लें और देख लें। और उसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं। तो हम लोगों ने देखा, इसके अलावा जब नोट्स पढ़ेंगे तो वहां पे साथ में हम लोग क्या करेंगे, जितने अन्य प्रमुख स्थल है जहां से परीक्षा में सवाल आते हैं वो भी एक बार हम लोग डिस्कस कर लेंगे। जैसे ही ये सेशन आपका समाप्त होगा, ये क्लास जैसे ही समाप्त होगा, वैसे ही सबसे पहले हम लोग उस पर भी फोकस कर लेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने देखा नगर नियोजन हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब हम लोग को नगर नियोजन के बाद अगला टॉपिक था सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों सामाजिक स्थिति कैसी थी। आइए हम लोग देख लेते हैं कि इनकी जो सामाजिक स्थिति थी वो कैसी थी। सिंधु सभ्यता कालीन लोग यहाँ समाज मातृ सत्तात्मक रहा होगा। ये सत्य, ये समाज कैसा था? मातृ सत्तात्मक रहा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछ लिया जाता है। यहाँ पर मातृ देवी की पूजा और मोहरों पर अंकित चित्र से यह पता चलता है कि हड़प्पा सभ्यता का जो समाज था वो मातृ सत्तात्मक रहा होगा, ऐसा माना जाता है। इतिहासकारों के अनुसार समाज चार वर्गों में विभक्त था, विद्वान, योद्धा, श्रमिक और व्यापारी। ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सामाजिक व्यवस्था की बात किया जाए कि कैसे पता कोई कह दिया जाए कि आपसे ही पूछ ले कि कैसे हम ये मान ले, कैसे हम ये मान ले कि मातृ सत्तात्मक था, तो बताइए क्या आपको लगता है कि सिंधु घाटी जो सभ्यता थी वो मातृ सत्तात्मक था? किस आधार पर आप ये कह सकते हैं? तो यहां पर ये चीजें समझ में आती हैं कि मातृ देवी की पूजा, मोहरों पर अंकित चित्र से यह पता चलता था यह समाज संभवतः मातृ सत्तात्मक रहा होगा। यहां के लोग युद्ध प्रिय कम, माने युद्ध प्रिय नहीं थे, शांति प्रिय ज्यादा थे। युद्ध प्रिय कम और शांति प्रिय ज्यादा थे। यहां पर हम लोगों ने देखा कि इतिहासकारों अनुसार चार वर्गों में था, पहला विद्वान, दूसरा योद्धा, तीसरा श्रमिक और चौथा व्यापारी। ये लोग जो थे शाकाहार और मांसाहार, माने शाकाहारी मांसाहारी दोनों ही तरह के भोजन का प्रयोग करते थे। अर्थात हम कह सकते हैं ये कैसे थे, सर्वाहारी थे। ये ऊनी, सूती दोनों प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे। पुरुष और महिला दोनों ही आभूषण पहनते थे। और ये शांतिप्रिय थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग क्या थे? शांतिप्रिय लोग थे। यहाँ तलवार, ढाल, शिरस्त्राण, कवच के साक्ष्य नहीं मिले हैं, माने ये लोग शांतिप्रिय थे, युद्ध नहीं करते थे। शाकाहारी मांसाहारी दोनों थे ये। यहां पर हम लोगों ने देखा कि इस सभ्यता की सब खास बात थी जो परीक्षा में पूछा जाता है। अच्छा, वास्तुकला, वास्तुकला से जाने से पहले कुछ और बातें हम लोग जान लेते हैं सामाजिक व्यवस्था में। यहाँ के नगर नियोजन, दुर्ग, मकानों के आकार और रूपरेखा, शव के दफनाने के ढंग को देखकर लगता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सिंधु घाटी समाज के अनेक वर्गों में, जिसमें हमने ऊपर देखा विद्वान, योद्धा, श्रमिक और व्यापारी के रूप में बटा हुआ था। पुरोहित, व्यापारी, अधिकारी, शिल्पी, जुलाहे, श्रमिकों आदि में विभाजित होने की संभावनाएं थी। पुरोहित भी, जुलाहे, श्रमिक, व्यापारी, अधिकारी, शिल्पी में विभाजित रहा होगा, ऐसी संभावनाएं हैं। इतनी अच्छी व्यवस्था थी तो ये मनोरंजन के लिए पासे का खेल, मनोरंजन के लिए ये पासे का खेल, नृत्य, शिकार, पशुओं की लड़ाई आदि इनके प्रमुख स्रोत थे।
यहां पे सौ को अंत्येष्टि संस्कार के तीन प्रकार से होता था, जिसके प्रमाण मिले हैं। आगे हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। यहां तक किसी के मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो पूछ सकता है, क्योंकि अब हम लोग यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं उस समय की वास्तुकला कैसी थी। तो वास्तुकला की जब हम बात करते हैं तो हमारे मन में सवाल, तो वास्तुकला के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो कॉमन बातें निकल कर आती हैं वो ये आती हैं कि भारत में वास्तुकला का आरंभ सिंधुवासियों ने किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत में सिंधुवासियों ने क्या किया था? वास्तुकला की शुरुआत की थी। यहां पर एक नगरी सभ्यता थी, शुरू से पढ़ते आ रहे कि सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी एक नगरी सभ्यता थी। कई सभ्यता थी? एक नगरी सभ्यता थी। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। जो सड़कें थी वह एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। भवने दो मंजिले भी थे। अच्छा, किस जगह के भवने तीन मंजिले थे? कमेंट करके जरा जवाब दीजिएगा तो वीडियो में, अगर आप लोग सेशन को पढ़ रहे हैं तो। यहां पर सिंधु घाटी सभ्यता में दरवाजे जो थे सड़क की ओर खुलते थे, कुछ विपरीत दिशा में भी खुलते थे, गली में भी जाकर खुलते थे। कहां पर खुलते थे वो मैंने पढ़ाया हुआ है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत अन्नागार है। मोहनजोदड़ो की जो सबसे बड़ी इमारत थी वो क्या थी? अन्नागार थी। फर्श कच्चा होता था, केवल कालीबंगा में पक्के फर्श के साक्ष्य मिले हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर कृषि की बात कर लें, यहां पर कृषि व्यवस्था कैसी थी? विश्व में कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधुवासियों ने किया था। पूरी दुनिया में कपास का उत्पादन सबसे पहले सिंधुवासियों ने किया था। किसने किया था? सिंधुवासियों ने। सिंधुवासी चावल के साथ लोथल से, बाजरा के साथ लोथल व सौराष्ट्र से, रागी सरसों के साथ कालीबंगा का उत्पादन करते थे, जो साक्ष्य मिले हैं वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सिंधुवासी हल साक्ष्य कहां से मिला? बनवाली से परिचित थे। सिंधुवासी हल के जो साक्ष्य मिले बनावली से मिले थे, इसका मतलब हल से परिचित थे। कालीबंगा में जोते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, इसका मतलब खेत भी जोतते थे तभी तो साक्ष्य मिले। गन्ना का कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ, वहां पर गन्ना के कोई भी साक्ष्य नहीं मिले हैं। कहां पे? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में। कपास, पूरी दुनिया में सबसे पहले कपास सिंधुवासी। अब यहाँ पे पशुपालन देख लेते हैं। सिंधुवासी हाथी व घोड़े से परिचित थे। वो किससे थे? हाथी और घोड़े से परिचित थे। वो बैल, भेड़, बकरी, सुअर पालते थे। कुबड़ वाले सांड का विशेष यहां पर महत्व था। आगे हम लोग इस पर भी देखेंगे। यहां पालतू बनाने में असफल रहे। वह सिंधुवासी हाथी घोड़े से परिचित थे, किंतु उन्हें पालतू बनाने में असफल रहे। घोड़ों के जो सात साक्ष्य सुरकोटदा अस्थि पंजर प्राप्त से हुए, माने सुरकोटदा अस्थि पंजर प्राप्त हुआ तो सुरका सुरकोटदा से घोड़े के साक्ष्य मिले। सिंधु घाट सिंधु घाटी वासियों को गैंडा, बंदर, भालू, खरहा, खरगोश आदि जंगली जानवरों का ज्ञान था। शेर का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। शेर का कोई भी साक्ष्य यहां पर नहीं मिला है। और राजस्थान में जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। कहां पर? राजस्थान में जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। व्यापार एवं वाणिज्य, यूं कह सकते हैं आर्थिक जीवन इनका। अगर हम आर्थिक जीवन की बात करें सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का, अर्थव्यवस्था सिंचित कृषि, पशुपालन, विभिन्न दस्तकारियों की दक्षता और आंतरिक और बाहरी व्यापार थे पर आधारित थी। काले रंग की आकृतियों से चित्रित लाल मृदभांड हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता थी। कृषि ऊपर हम लोगों ने पढ़ा, सिंधु घाटी के लोग बाढ़ उतर जाने पर नवंबर नवंबर के महीने में बाढ़ वाले मैदान में बीज बो देते थे और अप्रैल माह में गेहूं और जौ की फसलों को काट लेते थे। ऊपर हम लोग देखा ना, राजस्थान में जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले थे। सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के पास है। इसलिए यूनानियों ने इसे सिडोन, जिन जिसकी उत्पत्ति सिंधु से हुई है, नाम दिया है। क्या दिया है? सिडोन। बैल, भेड़, बकरी, सुअर भी पालते थे। कुबड़ वाले सांड का विशेष महत्व था यहां पर। सैंधव जो लोग थे, सिंधु घाटी के जो लोग थे, पत्थर के अनेक प्रकार के औजार का प्रयोग करते थे। वे तांबे के साथ टिन मिलाकर कांस तैयार करते थे। तांबे के साथ टीन क्या करते थे? तांबा प्लस टीन से क्या बनाते थे? कांस। ये परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। इसलिए इसे क्या कहते हैं? कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। रख लीजिएगा, परीक्षा में पूछते हैं कि किसी लिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाते हैं सवाल। आगे हम लोग चलते हैं।
देखिए सिंधु व्यापार वाणिज्य में सिंधु सभ्यता में मुद्रा का प्रचलन नहीं था, क्रय विक्रय वस्तु विनिमय पर आधारित था, मोस्ट इंपोर्टेंट। मुद्रा का प्रचलन नहीं था, क्रय विक्रय वस्तु विनिमय पर आधारित था, बहुत इंपॉर्टेंट है, रख लीजिएगा। सिंधु सभ्यता के लोग अन्य सभ्यता के लोगों के साथ व्यापार करते थे, माने सिंधु सभ्यता के जो लोग थे अन्य सभ्यता के लोगों से व्यापार करते थे। कहेंगे सर ये हम कैसे मान लें कि वो अन्य सभ्यता के लोगों से के साथ व्यापार करते थे। अब देखिए टीन अफगानिस्तान और ईरान से, टीन कहां से? अफगानिस्तान और ईरान से। अब ये पूछ लिया जाए कि भैया टीन अगर अफगानिस्तान ईरान से आता था, ईरान एक तरह से देखा जाए तो मध्य एशिया का हिस्सा है, मतलब सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र फैला हुआ है वो मध्य एशिया तक था। तांबा खेतड़ी राजस्थान से है, चांदी अफगानिस्तान और ईरान से, चांदी जो है अफगानिस्तान और ईरान से, सोना अफगानिस्तान और दक्षिण भारत से। खेतड़ी राजस्थान में है, जानते रहिएगा, ये पूछा जाता है। चांदी अफगानिस्तान और ईरान, चांदी जो है अफगानिस्तान और ईरान से है। शीशा ईरान व अफगानिस्तान एवं राजस्थान से है। लाजवर्त बदबक्सा अफगानिस्तान और मेसोपोटामिया है, मेसोपोटामिया है अफगानिस्तान लाजबक्सा से है। इसके अलावा सेलखड़ी पूछा जाता है परीक्षा में, सेलखड़ी लिख लीजिएगा, सेलखड़ी बलूचिस्तान, राजस्थान, गुजरात से है। फिरोजा ईरान से, फिरोजा कहां से? ईरान, मध्य एशिया से। संभवतः हड़प्पा सभ्यता में शिल्पियों और व्यापारियों का शासन था। अगर मतलब ये लगता है पढ़ने से कि यहां पर क्या था, शिल्पियों और व्यापारियों का शासन था। व्यापार, व्यापार आदान प्रदान वस्तु विनिमय द्वारा होता था, मुद्रा का कोई साक्ष्य नहीं मिला, ऊपर हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा भी। लोथल से फारस की मोहरे, लोथल से फारस की मोहरे, कालीबंगा से बेलनाकार मोहरे भी सिंधु सभ्यता के में व्यापार के साक्ष्य बताते हैं कि यहां से विदेशी व्यापार होते थे, इसलिए आयात की जाने वाली वस्तुओं के सीरीज में हम लोगों ने यहां पर पढ़ा, इसको समझा, इसके स्क्रीनशॉट कर लें, अगर नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बना लीजिएगा। धर्म की बात करें, माने आज धर्म की हम बात करते हैं, लेकिन उस समय सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भी धर्म की बात करते हैं। अब हम देखते हैं कि उनका जो धार्मिक दृष्टिकोण था वो किस आधार पर था, उनका धार्मिक दृष्टिकोण कैसा था, ये हम लोग समझेंगे। माने वो मातृ देवी पुरुष देवता, माने मातृ देवी ऊपर हम लोगों ने पढ़ा मातृसत्तात्मक था, लेकिन पुरुष देवता माने पशुपतिनाथ, लिंग योनि, वृक्ष प्रतीक, वृक्ष प्रतीक पशु, जल आदि की वो पूजा करते थे। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाला, तीन मुंह वाला, मुख वाला ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ एक आसन मिला। मार्शल ने इसे आद्य शिव की संज्ञा दी। मार्शल उन्हें क्या कहा? आद्य शिव है, माने तीन मुख वाला, माने एक शील मिला मोहनजोदड़ो से जिसपे तीन मुख वाला एक ध्यान की मुद्रा में बैठे हुए, जिन्हें मार्शल ने आद्य शिव कहा। अब हम इस सेशन की अगर हम बात करें तो हड़प्पा सभ्यता में मंदिर कोई अवशेष नहीं मिला। यहां पर मातृदेवी, पुरुष देवता में पशुपतिनाथ, लिंग योनि, वृक्ष प्रतीक में पशु, जल, इनकी पूजा की जाती थी। मतलब उनसे, उन्हें जिससे डर था प्राय उन्हीं की ये पूजा करते थे। अगर हम बात करें हड़प्पा में जो मूर्तियां मिली हैं, स्त्री के गर्भ से निकलने वाला पौधा दिखाया गया जो ऊपर हम लोगों ने पढ़ा जिनके बारे में। मतलब हड़प्पा सभ्यता के लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर इसकी पूजा करते थे, क्योंकि बीज को बो देते थे, उसमें से पौधा बनता था, अन्न उगता था, तो उनको लगता था कि यार ये धरती माता है और उन, उनकी उर्वरता की वजह से हमें मिल रहा है। स्वास्तिक, चक्र और क्रास के भी साक्ष्य मिले हैं। स्वास्तिक, चक्र और क्रास के भी साक्ष्य मिले हैं। धार्मिक दृष्टिकोण के आधार पर इडलैलिक और व्यापारिक अधिक था। ये ये क्या था? एक लौलिक और व्यापारिक अधिक था, माने व्यवहारिक कह सकते थे, ज्यादा था। आगे हम यहां पर देखेंगे, माने हड़प्पा सभ्यता मंदिर का कोई अवशेष नहीं मिला, लेकिन मोहनजोदड़ो की एक मोहर से स्वास्तिक चिन्ह प्राप्त हुए। पूछा जाता है स्वास्तिक चिन्ह कहां से मिला, माने स्वास्तिक चिन्ह के अलावा चक्र, क्रास के भी साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा सभ्यता मुख्य रूप से कुबड़ वाले सांड की पूजा होती थी। ऊपर अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है, इसकी कुबड़ वाले सांड की पूजा होती थी। हड़प्पा सभ्यता में वृक्ष पूजा के साक्ष्य भी मिले। इसके वृक्ष पूजा के साक्ष्य मिले हैं। पीपल में बबुल की पूजा होती थी, इसकी पीपल और बबुल की पूजा होती थी। सिंधु सभ्यता के प्रेतवाद, भक्ति और पुनर्जन्मवाद के बीज मिलते हैं। माने सिंधु सभ्यता में प्रेतवाद माने भूत वूत होता है, भक्ति के और पुनर्जन्मवाद के भी बीज मिले हैं, यूं कह सकते हैं साक्ष्य मिले हैं। अब देखिए ये कुछ ऐसे हैं जिससे स्पष्ट होता है कि उस समय के लोग भी मूर्ति पूजा करते थे। अब यहां पे देख पा सकते हैं आप लोग। अंत्येष्टि के प्रकार, अंत्येष्टि की अगर हम बात करें तो यहां पर देखिए हड़प्पा सभ्यता अंत्येष्टि तीन प्रकार से होती थी। एक पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार। ये कितने तरह से होती थी? तीन तरह से होती थी। अब देखते हैं इन तीनों तरह के बारे में है। देखिए लोथल में युगल समाधान का साक्ष्य मिला है, मतलब विद्वान इसको सती प्रथा के रूप में देखते हैं, मतलब एक साथ दफनाने का महिला पुरुष। रोपड़ के मालिक से मालिक के साथ कुत्ता दफना जाने के साक्ष्य मिले, माने रोपड़ की हम बात करें तो मालिक के साथ कुत्ते को भी दफनाने के यहाँ पे साक्ष्य मिले हैं। अब हम लोग आगे देखते हैं कि अब और क्या-क्या चीजें आपको यहाँ पे पढ़नी है और आगे क्या-क्या चीजें आप लोग को जाननी है। तो सिंधु घाटी सभ्यता में वैसे पढ़ने के लिए बात किया जाए तो ये एक, एक टॉपिक बहुत बड़ा है, लेकिन हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि इस टॉपिक में इतना तथ्य को पढ़ लिया जाए ताकि परीक्षा में अगर सवाल आए तो गलत ना होने पाए। तो यहां पर कहा जा रहा है कि जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, कह रहे हैं कि यहां पर विद्वान इसको सती प्रथा के रूप में देखते थे जो युगल समाधान के साक्ष्य मिले हैं। यहां पर जो शव को दफनाने के माने पूर्ण सम, देखिए एक था पूर्ण समाधिकरण, इसका मतलब क्या था कि शव को, संपूर्ण शव को क्या किया जाता था, दफना दिया जाता था। किसमें? भूमि में दफना दिया, माने पूरे शरीर को भूमि के अंदर दफना दिया जाता था। वहीं दूसरी बात करें आंशिक समाधिकरण, माने इसमें शव को बाहर रख दिया जाता था, चील कौवे खा जाते थे, जो बचता था फिर उसे दफनाया जाता था। माने मृत शरीर को पक्षी खा लेते थे, पशु पक्षी खाने के बाद जो बचता था शेष उसे भूमि में दफना दिया जाता था, जिसे हम आंशिक समाधान समाधिकरण कहते हैं। दाह संस्करण, अग्नि संस्कार माने आग से जलना। तो यहाँ पर तीन तरह के अंत्येष्टि होती थी। लोथल में देख लिया हम लोगों ने, और रोपड़ में कुत्ता भी दफनाया जाता था। लिपि बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, यहाँ पर लिपि काफी महत्वपूर्ण है और इसको भी हम लोग को पढ़ना है, लिपि को भी। हमने देखा कि सिंधु लिपि स्क्रिप्ट बहुत जरूरी है। सिंधु घाटी लिपि के बारे में सबसे पहले विचार करने वाला प्रथम व्यक्ति अलेक्जेंडर कनिंघम थे। माने सिंधु लिपि के बारे में सबसे पहले अपने विचार रखने वाले पहले व्यक्ति जो थे अलेक्जेंडर कनिंघम थे। ये परीक्षा में खूब ज्यादा झोला भर के पूछा जाता है। सिंधु लिपि को पढ़ने का सर्वप्रथम प्रयास ए एल वैंडल ने की थी। माने सबसे पहले इस लिपि को पढ़ने का प्रयास किसने किया था? वैंडल ने किया था। सिंधु लिपि भावचित्रात्मक थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कैसी थी? भावचित्रात्मक, अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंधु लिपि के चित्रों में मछली, चिड़िया, मानव कृति आदि के चिन्ह मिलते हैं। माने सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी, इसकी जो लिपि थी, ये चित्रात्मक थी, कैसी भाव चित्रात्मक थी। और यहाँ पे मछली, चिड़िया और मानव कृति आकृति के चिन्ह यहाँ पर मिलते हैं। तो ये आप लोग जानते रहिएगा। सिंधु लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती है, किधर से किधर? दाएं से बाएं लिखी जाती है। और जरा बताइए देवनागरी लिपि किधर से किधर लिखी जाती है? कमेंट करके जवाब दीजिए अगर आपने यहां तक पढ़ लिया तो। अब एक सवाल आता है कि आखिर हड़प्पा सभ्यता पतन क्यों हुआ था? कोई बता सकता है कि हड़प्पा सभ्यता के पतन होने के क्या कारण है? या आपसे अगर लिखित परीक्षा में अगर पूछ लिया जाए कहीं कि, कि बताइए कि सिंधु सभ्यता के क्या कारण थे जिस कारण ये पतन हो गया या खत्म हुआ सभ्यता, क्या बता सकते हैं? कमेंट करके बताइएगा। देखिए विलुप्त होने के अलग अलग कारण अलग अलग विद्वान देते हैं, इसमें से कुछ देखते हैं हम लोग क्या हो सकता है। पारिस्थितिक पारिस्थितिक असंतुलन हुआ होगा, जल प्लावन हुआ होगा, शुष्कता माने घग्गर का पानी सूख गया होगा, सूखा पड़ गया होगा, या कोई बाह्य आक्रमण हुआ होगा, नदी मार्ग में परिवर्तन हो गया होगा, नदी अपना रास्ता बदल दी होगी, सभ्यता खत्म हो गई, प्रशासनिक शिथिलता होगी, बाढ़ का आना या जलवायु परिवर्तन। अगर पारिस्थितिक असंतुलन हुआ होगा तो क्या ये डायनासोर की तरह खत्म हो सकते थे? क्या ऐसा हुआ होगा? जल प्लावन मतलब अगर इसको देखा जाए कि बाढ़ या अन्य प्राकृतिक आपदा आई होगी, क्या सारे लोग मर गए, क्या कोई नहीं बचा होगा? प्रशासनिक शिथिलता जो है, ये प्रशासनिक शिथिलता ये कौन? ये जॉन मार्शल मानते हैं। कौन मानता है? John Marshall. ये किसके अनुसार? जॉन मार्शल के अनुसार, क्योंकि परीक्षा में पूछ लिया जाए। प्रशासनिक शिथिलता रही होगी, आपस में लोग कट कट मर गए होंगे, या बाह्य आक्रमण हुआ था। ये बाह्य आक्रमण कौन मानता है? चाइल्ड और व्हीलर मानते हैं। चाइल्ड और व्हीलर मानते हैं कि बाह्य आक्रमण हुआ था। जलवायु परिवर्तन हुआ था, ये कौन मानता है? आर एल स्टाइलन मानते हैं कि जलवायु परिवर्तन हुआ होगा। ए एन घोष और आर एल स्टालिन मानते हैं कि जलवायु परिवर्तन हुआ होगा। भूतात्विक परिवर्तन हुआ होगा, ये साहनी जी मानते हैं। साधनों की तीव्रता से उपभोग हुआ होगा। तो ये ऐसे कई कारण है जो ये माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण है। वैसे आप कमेंट करके बताइएगा आपको क्या लगता है कि हड़प्पा सभ्यता इतनी नगरीय सभ्यता जहां इतना बढ़िया नगरीकृत था, वो किस तरह खत्म हुआ होगा? क्या कोई महामारी आई होगी, जैसे आपने कोविड जैसी महामारी देखी थी, या कोई ऐसी बीमारी फैली होगी? वैसे क्या हो सकता है? आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से अगर हम लोग देखें।
तो हड़प्पा कालीन नगरों का क्रम क्या था? सबसे बड़ा मोहनजोदड़ो परीक्षा में पूछा जाता है। उसके बाद दूसरे पर हड़प्पा, तीसरे पर धौलावीरा, चौथा पर कालीबंगा। इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। धौलावीरा भारत में स्थित सबसे बड़ा हड़प्पा कालीन स्थल है, यह परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। धौलावीरा जो है भारत में स्थित सबसे बड़ा हड़प्पा कालीन स्थल है। ऊपर भी इससे जुड़ा हम लोगों ने टॉपिक पढ़ लिया था। तो यहां पर हम लोगों ने कोशिश किया है उन सभी तथ्यों को जानने पढ़ने का जहां से परीक्षाओं में खूब सारे झोला भर भर के सवाल आते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा, लोथल, मोहनजोदड़ो और धौलावीरा। तो इस प्रकार हम लोगों ने सिंधु घाटी सभ्यता के जो कॉन्सेप्ट थे उनको पूरी तरह से पढ़ लिया, समझ लिया। अब आपके मन में, जेहन में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे। आप लोग इस वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक नहीं किया तो लाइक करके रखिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। वीडियो को फेसबुक या यूट्यूब पर कहीं भी देख रहे हैं। अब एक बात ध्यान दीजिएगा, ये वीडियो सीरीज आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे एक नंबर दिख रहा है, आप चाहें ऑनलाइन क्लास नोट संबंधित कोई भी जानकारी ले सकते हैं। और E-Learning With Durgesh के टेलीग्राम पर जरूर जुड़िएगा ताकि सभी क्लासों के नोटिफिकेशन और लिंक आपको एक ही जगह मिल जाए। टेलीग्राम पर जैसे दुर्गेश सर सर्च करेंगे E-Learning With Durgesh आ जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरे द्वारा सभी क्लासेज निःशुल्क देश हित में राष्ट्र में उपलब्ध है और E-Learning With Durgesh ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां सभी क्लास के नोट्स आपको मिल जाएंगे। एनसीईआरटी के सभी नोट्स उपलब्ध है। जी हाँ, एनसीईआरटी के नोट्स छह से लेकर बारह तक हिंदी और अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध है। पीडीएफ फॉर्मेट में भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और ध्यान रहे, यहाँ पर एनसीईआरटी की जो नोट्स है ये ओल्ड एनसीईआरटी और न्यू, ये दोनों एनसीईआरटी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और साथ ही साथ अगर आपकी E-Learning With Durgesh ऑफिस का नंबर चाहिए, इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप नोट संबंधित सभी जानकारी ले सकते हैं। मेरे द्वारा सभी क्लासेज आपके लिए निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में उपलब्ध हैं। अब हम यहाँ पर इसके बाद हम इसका एक शॉर्ट लेक्चर लेंगे, तहां पर हम लोग ये क्लियर कर सकेंगे कि इसमें क्या-क्या चीजें थी। अब यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक छूट गया था कि सिंधु घाटी सभ्यता की राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी। ठीक है, हम लोग लिख लेते हैं यहाँ की एक राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी। हो सकता है आपके लिए महत्वपूर्ण हो, इसलिए आप लोग लिख लीजिएगा राजनीतिक व्यवस्था। राजनीतिक मतलब सिंधु घाटी सभ्यता की राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी बताइए। माने व्यापक विकास को देखते हुए जब भी हमने देखा कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन किस आधार पर हो गया, तो वहां पे माने हड़प्पा में अगर देखा जाए तो जो वाणिज्य की ओर माने व्यापार की ओर अधिक आकर्षित थे। यहाँ पे शासन जो थे वो वाणिज्य वर्ग के हाथों में था, जो शासन था वो वाणिज्य वर्ग के हाथों में था, ये ऐसी संभावना लगती है।
तो अलग अलग लोग, हंटर कहते हैं कि मोहनजोदड़ो का शासन जो था वो राजतंत्र न होकर जनतंत्र था। मैके कहते हैं, उनका ये मानना था कि मोहनजोदड़ो का शासन एक प्रतिनिधित्व शासन के हाथ में था। वहीं स्टुअर्ट पिग्न जो थे वो सिंधु प्रदेश के शासन पर पुरोहित वर्ग का प्रभाव मानते हैं। लेकिन जो व्हीलर थे ना, उनका मानना था कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे, शासन को मध्यवर्गीय, जनतंत्रात्मक और उसमें धर्म की महत्ता को भी स्वीकार किया है। लेकिन अंतोगत्वा आप हमें बताइएगा, इतना पूरा पढ़ने के बाद आपको क्या लगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो राजनीतिक व्यवस्था थी वो कैसी रही होगी, कैसी रही होगी? माने व्यापकता विकास को देखते हुए संस्कृति के केंद्रित शक्ति से संचालित होने का अनुमान लगता है। कितनी अच्छी व्यवस्था थी ये, केंद्रीकृत शक्ति से ये पूरी जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो चल रही होगी। वैसे सिंधु घाटी सभ्यता की एक दो वीडियो लेक्चर हम लोग रिवीजन सीरीज जब लेंगे तो हम कोशिश करेंगे नोट्स के माध्यम से उन तमाम तथ्यों को पढ़ने का, जहां से आपकी परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं, जहां से आपकी परीक्षा में सवाल आते हैं, उन पर हम लोग पूरी तरह से फोकस रहेंगे। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, इंतजार करना होगा। और अगर आप कमेंट करेंगे तो हम उसकी सीरीज लेकर आएंगे, उसके साथ साथ हम इसकी एमसीक्यू सीरीज लेकर आएंगे। हो सकता है पढ़ाने में कई चीजें छूट जाती हैं, सीक्वेंस नहीं जुड़ पाती, तो जब हम लोग इसकी एमसीक्यू सीरीज को पढ़ेंगे तो वहां पर हम कोशिश करेंगे इस पूरे थियरी के कॉन्सेप्ट को भी क्लियर कर लेंगे, ताकि इस पूरे थियरी को पढ़ने के बाद जो चीजें बच जाती हैं वो एमसीक्यू से क्लियर हो जाएंगी, जो चीजें यहाँ पे छूट गई वो एमसीक्यू में हो जाएंगी। हो सकता है कुछ चीजें वहां मिल जाए, यहां ना मिले, तो दोनों एक दूसरे के पूरक होंगी, जिस आधार पर ये पूरी तथ्य, ये पूरी सीरीज हम आपके लिए क्रमवार रूप से लेकर चलेंगे और आगे भी इस सीरीज को बनाए रखेंगे। आप लोग इस सेशन को अपने साथी मित्रों तक शेयर करिएगा, इस साथियों इसको सभी लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। अगर आप कहेंगे तो कुछ सारे सवाल भी हम लोग जाते जाते यहाँ पर पूछ लेंगे, ताकि आप भी जवाब दीजिएगा। और यहाँ तक बने रहें, ये मुझे अच्छा लगा क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट सेशन था। ये नंबर हो सकता है आपके काम में आ जाएगा, इसलिए इस नंबर को मैं साफ साफ लिख दे रहा हूँ कि वहां पे नहीं दिख रहा है, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ six three zero six three double four three six seven. ठीक है, ये नोट्स से जुड़ा हुआ, क्लास से जुड़ा हुआ मिल जाएगा और पीडीएफ नोट भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं, E-Learning With Durgesh को फॉलो करेगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो करेगा। अच्छा, मेरी भी आईडी दुर्गेश जायसवाल सर फॉलो कर सकते हैं। मेरी निःशुल्क क्लासेस देश हित में राष्ट्र में आप सभी के लिए संचालित रहती हैं। इस पर मैं इसके माध्यम से पहुंचा पाता हूं, देख पाता हूं। और वैसे आप चाहें तो जुड़ कर पढ़ सकते हैं, आपकी अगर इच्छा है तो। देखिए यहाँ पर कई चीजें ऐसी थी जो हम लोगों ने पढ़ा। कुछ लोग कहते हैं कि ये, ये इसकी सभ्यता मेसोपोटामिया से थी, तो इसको जो डिस्कस है इसको भी हम लेकर आएंगे, जो इसका एक निचोड़ निष्कर्ष होता है वहां पर हम सिंधु घाटी सभ्यता को जोड़कर इसके सेशन को थोड़ा सा बड़ा करने का प्रयास करेंगे, ताकि जो सिंधु घाटी की सभ्यता है वो अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। बाकी अगर आप नोट्स पढ़ेंगे तो वहां पर मिल जाएगा, एनसीईआरटी नोट्स है, थियरी है, उसके माध्यम से इस पूरे क्लास को, इस पूरे सेशन को कवर करने का हमने प्रयास किया है। तो आज का सेशन में सिंधु घाटी सभ्यता थी जो आपके लिए महत्वपूर्ण थी। मिलते हैं एक और नए सेशन के साथ, तब तक के आप सभी के लिए बाय बाय। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा।
सेशन में अगले सेशन अगर चाहते हैं तो कमेंट करके जुड़िएगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो हम आपके लिए इस तरह की वीडियो सीरीज लेकर आते रहेंगे। और हाँ, आप चाहते हैं इसके बाद एमसीक्यू सीरीज हो, फिर उसके बाद शॉर्ट नोट्स की सीरीज पढ़ा देंगे ताकि दो तीन पेज में ही आपका पूरा कवर हो जाए रिवीजन करने के लिए। वैसे आप साथ में नोट्स बना रहे होंगे तो ठीक है, वरना जो नोट्स आपको शॉर्ट में मिलेगी वो इस तरह से मिलेगी ताकि आप रिविजन करना आसान हो, माइंड मैप टाइप का कॉन्सेप्ट होगा। ठीक है, आप सभी का थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, सभी को बाय बाय, थैंक यू.